अच्छा आज आपने सर एक बात और कही कि कंप्यूटर साइंस में भी एडमिशन अब कम दिख रहे हैं। इसकी कोई वजह सर या फिर इसका इसके पीछे कोई सिनारियो सर?
देखिए, कंप्यूटर साइंस का एक जो डो, डोमेन है वो बड़ा फ्लोटिंग है। उसमें आज की डेट में अगर हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजीज धीरे धीरे मैच्योर हो रही हैं तो जो हमारा मैन पावर कंट्रीब्यूशन है वो धीरे धीरे कर्टेल हो रहा है। यदि हमारे बहुत सारे काम हमारे सॉफ्टवेयर जो टूल्स हैं और जो टेक्नोलॉजी की मदद से अगर हो जाते हैं तो वो वहाँ पर अगर मानव संसाधन की ज़रूरत नहीं है तो स्वभावतः वो रोज़गार के अवसर कम हो जाएँगे।
सर क्या एआई इसका भी एआई का भी ये असर है सर?
बिल्कुल एआई का असर है। एआई का असर आप देखते होंगे, बहुत सारे ऐसे जनरेटिव टूल्स हैं जिसमें कि चैट जीपीटी बहुत पॉपुलर है और अमूमन उसकी बात होती है तो आम जनमानस भी उसका इस्तेमाल करने लगा है।
जी।
आपको यदि कोई नोट लिखना हो तो आप उसमें डाल दीजिए, वो आपको एक छोटा सा नोट तैयार करके दे देता है। लेकिन उसके साथ में जो दिक्कत है वो दिक्कत ये है कि आपकी जो क्रिएटिविटी है वो कहीं ना कहीं आपकी चेक हो रही है और जो चीज़ वो देगा वो आपको भी वही देगा और मेरे को भी वही देगा और तीसरे को भी वही चीज़ देगा। तो इसमें जो आपकी नॉवेल्टी है वो चैलेंज होती है और बच्चों को इस बात को समझना चाहिए कि और इंडस्ट्री को भी इस बात को समझना चाहिए कि ये टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन को हम रोक तो नहीं पाएँगे, लेकिन हमें इसको सरकमवेंट करके और इसका सकारात्मक उपयोग करते हुए नए डोमेन खोजने होंगे ताकि हमारे जो ह्यूमन रिसोर्स का एंगेजमेंट है वो ना कम होने पाए। क्योंकि भारतवर्ष के पास जो हमारे पास यूथ है, जिसको हम यूथ बल्ज भी कहते हैं, जो डेमोग्राफिक डिविडेंड भी कहा जाता है, इसमें हमारे को रोजगार के अवसर समग्रता से और ज़्यादा से ज़्यादा उपलब्ध कराना हमारा प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, क्योंकि सबको सर्वाइव करने की अपॉर्चुनिटीज़ देना हमारी सबकी जिम्मेदारी।